Rule number two, surely, अब आप paper में पहुंच चुके हो, paper में पहुंच, आपके पास sheet आ गई है, अगर offline है यहां online है, वैसे तो online हो रहा है test, तो computer based है, तो computer based भी है, तो surely, first rule क्या है, second rule क्या है, कि आपने जो stem है, stem जो statement जो question form होती है, जो शुरू में MCQ में पूछी जाती है, तो उसको समझ ना है, अगर वो ही समझ नहीं आई, तो आप होई नहीं सकता कि wrong input तो right output नहीं होगी, जैसे computer का यह formula है, input garbage, output garbage, तो उसको समझना है, उसको समझने के लिए कुछ छोटी छोटी strategy है, अगर आप topper हो, अगर आप ज्यादा intelligent हो, तो आपको लगता है यार छोटी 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 बहुत ज्यादा नलायक रहा हूँ, तो मतलब मैं समझता हूँ, मुझे किसी नहीं बताई, अब तो आपको कई strategy पता भी होगी, ये जो understanding है, ये क्या है, जब हम किसी question को read करते हैं तो एक बात याद रखनी है, आपका memory system activate हो जाता है, ठीक, शुरू में वो activate धीरे धीरे होत करते हो, आपने एक question number mcq first question read किया, ठीक है, stem read कर ली, उसके बाद चार option है, वो कैसे read करने हैं आगी चलके बात करते हैं, तो ये जो information long term memory से है, वो ऐसे ये रही, short term memory में होनी शुरू आयाती है, अब क्या है कि जो question stem में पूछा गया था, उससे related long term memory से जो जहां जहां पड़ा है, वो हमारा mind collect करने शुरू कर देता है, वो जितनी जल्दी collect होती है, उतनी जल्दी आप information को apply करते हो, और right answer पर पहुंच जाते हो, ठीक, तो वो strategies क्या है, कि मुझे वो चीज समझा जाए, आपने encoding करनी है, ये है mcq read करना, it means encoding करना, वो encoding करन है, उसकी strategy A, first, highlight, underline, और circle the keywords, जो भी stem में important है, सारी stem important नहीं है, कुछ ज्यादा important है, कुछ कम है, कुछ तो phrases ऐसे होती है, वो question बनाने वाले को भी नहीं लिखनी चाहिए होती है, among the following, there is, ये नहीं चाहिए, आपने main keyword देखने हैं, जो question पूछा गया होगा, ठीक है, तो आ अगर computer based test है, तो naturally आप underline नहीं कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन मैं आगे चल के पताता हूँ, आपको pen or finger use करना पड़ेगा, अच्छा आप यहाँ computer पर भी ऐसे circle करते हो, जब करते हो, mind की force वहाँ focus ज्यादा करती है, और जब ऐसे finger use करते हो, तो जो abstract चीज है mind में चल रही है, वो concrete हो जाती है, जिससे हमारे mind की energy save होती है, बेशक आपको बहुत कम लगता है, लेकिन जब 150 question को ऐसे करते हो, तो mind की energy, mind का जोर जैसे कम लगता है, ठीक, energy उसकी save होती है, अगर आप indicate externalization इसको बोलते हैं, अगर करते हो साथ में, ऐसे करके, एक शक्स है कि ऐसे ही read कर रहा help in deep thinking, एक है कर रहा help in deep thinking, deep thinking, किसको अपने underline करना है, यह आपके mind ने बताना है, तो यह क्या है, आपका focus और deep thinking में आपकी help करेगी, यह अभी नहीं करना आपने, strategy to be, use pen और finger आपको यह बता दिया है, कि finger और pen साथ में use करना है, तो यहाँ UGC network computer based है, आप finger हर हालत में use कीजिए, सक्रीन पर ऐसे रख के circle कीजिए, बेशक उसको underline वहां कीजिए, तो mind पर effect हो रहा है, बेशक बीजुली आपको underline नहीं दिखाई दे रहा, मैं UGC के कैंडी रेक को यहीं बात सिखा रहा था, तो उन्होंने कहा सर, बैने जो पिछला test दिया है, उसके जो सक्रीन नहीं है, तो distance है, आप अपनी chair को adjust करके, जो main word है, sentence है, phrase है, जो difficult है आपके लिए, उसको ज़रूर हर हालत में finger के साथ read कीजिए, वो आप जब आप ऐसे read करते हो, यह जो concrete चीज़ है, यह abstract चीज़ को facilitate करती है, support करती है, आपकी mental energy बचती है, अगर आपको रखता है, एक सो 50 questions और सभी question पर आप finger नहीं रख सकते, ठीक है, तो आप जो difficult और very difficult question है, उस पर finger का प्रयोग हर हालत में कीजिए, आपको mental support मिलेगी, अगर सभी पर कर सकते है, आपको easy लगता है, तब ही कीजिए, अगर आपको रखता है, इसकी थकान हो रही है, जब और कोई factor है कि मुझे यह difficult रखा है, पर फिर आपको यह suggestion यह है, कि आप easy question पर यह सभी ऐसे ही पढ़िए, यह देखे सभी ऐसे ही पढ़ रहे हैं, तो जो difficult है, उसके लिए आप finger का प्रयोग हर हालत में ज़रूर करें, ठीक है, इसकी practice अभी जे करनी है, उस वक्त नहीं करनी, अच्छा, example लेके हैं, कि इसको कैसे करना है, यह example है, question की, आपके net में से ही है, which statistical test of significance, statistical used to compare, मुझे यह लगा, important color बदल लेते हैं, compare the arithmetic mean of height to population, यह question, best question में मैं रखता हूँ, दिखना आपको कितना सोचना पड़ेगा, और destructor इसके कितने अच्छे हैं, जिसने भी डाले हैं, वो मुबारक है, वो इंडिया के लिए अच्छा कर रहे हैं, ठीक, तो अब आप कैसे सोचना है, आपने तीन अंडर, compare करना है, यह clear हो गया, relationship नहीं देख रहे हैं, compare देख रहे हैं, यह बात होगी clear, अच्छा, mean score है भई, अब यह देख रहे हो, पहले आपने इसको उठाया, इसमें mean score होता है, yes, कितने होते हैं, two, mean score, two, yes, इसमें two होते हैं, compare करने, काई स्केर में, काई स्केर, mean score नहीं, frequency पर बेज़ है, ठीक है, anova variance और वन वे अनोवा में दो से ज्यादा लेवल होते हैं, ठीक है, और two वे, three वे, ज्यादा अनोवा है, यह two प्लस हो गया, यहां two है, यहां two से ज्यादा है, और इसके में mean प्लस वेरियंस है, तो यह हो गया, z score, हाँ, z score में भी दो mean है, ठीक, तो जब हमने mean और two को compare किया, तो यह find किया, mind ने underline करके, इस पर apply किया, underline जो focus keyword थे, कि यह वाले fit नहीं बैठ रहे हैं, यह, और यह, और यह, टी टेस्ट भी दो का है, यह भी दो का है, इन दोनों में से right answer हो सकता है, दूसरा height, height अगर आपने सभी पर apply करना है, वैसे जरूरत नहीं है क्योंकि पहले ही दो निकल चुके है, height आ रहा है ratio scale पर, ratio के scale आपको पता है, ratio है, interval है, ordinal है, nominal है, highest scale है, जब highest scale है, उसके पास सभी के, इसके, इसके characteristics हैं, जब highest scale है, वो उस पर कोई भी statistical technique लग सकती है, ठीक, हाँ, यह हम जानते हैं, कि टी टेस्ट के लिए का, बिलकुल कम से कम interval scale चाहिए, तो यह ratio है, दोनों चलते हैं, बिलकुल ठीक है, और काई scale के लिए कम से कम, ordinal scale पर data चाहिए, ठीक है, अगर इसे उपर हैं, तो भी झेचलेगा, अनोवा के लिए कम से कम, interval scale पर data चाहिए, ठीक है, यह सारे question के answer है, एक तरह से बन रहे, और Z क लिए भी interval scale पर data चाहिए अगर मैंने interval पर कहा है अगर हमारे पास data उससे उपर वाले scale का है तो चलेगा वो अगर नीचे वाले scale का है फिर आप उपर वाला नहीं apply कर सकते हैं ठीक अब ये हो गई बात हमने अभी तक ये और ये select किये हैं और अब हमारा रह गया कि ये मैंने underline किया में भी इसमें ना वो पढ़ा हो अब T test और Z में जिसकी knowledge ये है इसमें क्या difference है नॉर्मली ये कहा जाता है 30 प्लस large size large size जब होता है हम कहते हैं कि Z test apply होगा लेकिन एक और difference है कि Z test के लिए ये रख रहा हूँ Z test के लिए population variance and population standard deviation ये ज़रूरी है टी टेस्ट में ये ज़रूरी नहीं है और यहां क्या है population तो आप right answer तक ऐसे पहुंच सकते हूँ तो मैंने ये बताया है कि underlining से आपने main पर focus करके उसके बाद उस पर thinking करनी है जहां analysis करना है और जो wrong sub part है knowledge का वो उसके अधार पर उसको delete करते जा रहे हैं तो ऐसे आपने underlining को use करना है कई बार आप देख सकते हो के stem चोटी है और जो alternatives है जो options है ठीक है उसमें से key जो right answer है वो डूढ़ना है तो वो ही इतनी ज्यादा detail है it means आपको फिर finger मैं वो point बता रहा हूँ finger या pen use करना पड़ना है तो आप ज़रूर use कीजिए suggested solution अच्छा सबसे पहले suggested solution है भई of the problem को नहीं किया आपने याद रखा deduced consequences अब आप order कर रहे हो साथ साथ में सोच रहे हो ठीक तो ये finger को use करने वाले अपने कम से कम वो mental energy इतनी बचा लेते हैं कि next वाले difficults जो last में जो भी question बचे हैं उनको solve करने की energy उनके पास बची रहती है जल्दी चलते हैं वीडियो लंबा हो रहा है क्योंकि first second strategy rule ही नहीं अभी पूरा हुआ अच्छा next है second का c part compare the meaning of words or phrase if the test is available in second language ये बहुत जरूरी है UGC net आपको पता है दो languages में आता है English और Hindi में है अगर आप English के हो तो English पर ही रहिए अगर आप Hindi के हो तो Hindi पर ही रहिए लेकिन क्या होता है कि paper setter English में ही ज्यादा तर करते हैं उसकी बाद में translation होती है जब translation होती है तो probability of meaning की इधर उधर होने की संभावना होती है तो mostly मेरा survey ये कहता है English वालों को English language better easy लगती है लेकिन Hindi वालों को Hindi difficult लगती है पर shift क्यों करना है जब आपको कोई ऐसा word या phrase मिल गया जिसका आपको meaning नहीं पता अगर उसा meaning right पता चल जाए आप right answer तक पहुन सकते हो याद रखना preparation में एक strategy बताई है कि अपनी vocabulary increase करो language increase करो उससे ही आपके 5, 6, 7, 8, even 10 question तक ठीक हो सकते हैं अगर आपको paper में आने वाले सभी words और phrase का meaning ही clear है that is why वो preparation में यही कहा था कि जो syllabus में जो भी term आती है उसकी एक glossary बेशक बनाओ उसके meaning बेशक मैं वैसे video बनाओंगा के सिर्फ meaning syllabus में जो terms है अगर हो सका इन दिनों में तो वो जो word है अगर नहीं पता चलता तो वही fix मत रहिए उसको उसके सामने वाली जो option है उसको read कीजिए अगर उसके reading में से आपको कुछ clue मिलता है जिससे उसका meaning पता चल जाए तो आपका question solve हो जाएगा ठीक तो आप shift कीजिए अगर आप Hindi वाले हैं तो कोई बात नहीं rigid नहीं होना दोनों आपके लिए दिये गए हैं तो आप इसको solve करने की कोशिश कीजिए यहां से सिर्फ meaning समझना है फिर अपने वहाँ पर वापस आ जाना है sorry हाँ अगर आपका फिर time ज्यादा ले रहा है य यह next video में हमने करना है तो next d उसका part है strategy का अभी हम stem और question को समझने की strategies ही learn कर रहे हैं when question is difficult when sentence for long stem or long phrase is difficult to understand use a think aloud technique आपको थोड़ा सा वीडियो लंबा हो रहा है बेशिक इसको समझ लेना think aloud technique जो है private speech है वाइगास्त की का एक concept है private speech private speech में क्या है कि शक्स बोलता है ठीक है यह जो वो यहाँ पर जो read up कर रहे हो वो private speech को पहले समझ लें कि वो sound produce करता है so you and d कि वो जो सोच रहा है वही बोल रहा है ठीक है वो help sound जो बोलना है वो किसको guide करती है direct करती है help करती है उसकी thinking को अच्छा thinking ने क्या करना था thinking ने problem जो यहाँ task है task को solve करना है तो जब आप according to why ghost की social cultural theory है उसकी cognitive development की तो अगर जब आप private speech इसको आपके साथ कोई और ने बोल रहा है आप अपने task के लिए बोल रहे हो तो वो speech को private speech बूला गया है private speech ठीक है तो private speech की इस theory ने जो जिसको weightage सबसे ज़्यादा why ghost की ने दी है प्याजे ने नहीं दी है तो इससे कई methods और technique develop हुई है teaching learning process में cognitive modeling है जैसे ऐसे ही think allowed है think allowed जब वाइगौस्तकी ने ये concept रखा प्याजे ने ignore किया था तो वाइगौस्तकी के इतने concept पर बाद की research जो हुई वाइगौस्तकी के बाद वाइगौस्तकी तो जल्दी चले गए थे Russian psychologist थे तो बाद की problem जो research है उसने क्या कहा जब कोई person difficult problem face कता है तो difficult problem को solve करने के लिए वो private speech फिर बोलने लगता है थीक है तो research ने आगे क्या कहा जब difficult problem है प्लस आप private speech यूज़ कर रहे हो तो problem solving की probability बढ़ जाती है ठीक तो आप मैं क्या कह रहा हूँ कि think allowed आप जब रीड कर रहे हो difficult अगर long sentence difficult question जा स्टैम जा alternative आया है तब ये यूज़ करना है तो think allowed mean कि आप उची बोलोगे अग्जाम में कैसे बोल सकते हो तो इसकी तीन तीन चार category है think allowed की एक तो ऐसे बता देता हूँ एक तो है कि जैसे मैं बोल रहा हूँ जैसे मैं अच्छा इसका अगर ये ना हुआ इसको solve करने से अच्छा नहीं option B से बे तो ये तो गलत ऐसे नहीं बोल सकते आप आप क्या करोगे दूसरा इसका क्या है कि आप ने आवाज कम कर ली थोड़ा थोड़ा बोल रही हो अगर आपको लगता है इससे दूसरों को disturbance हो रही है वो आपके लिए गलत है ethically आप wrong हो फिर एक सिर्फ lip movement है आप lip move कर रहे हो पूरी तरह से कर रहे हो इससे किसी को disturbance नहीं हो लेकिन इस lip movement से बेशक थोड़ी से sound अगर आपको लगता है तो वो आपको directly help कर रही है difficult stem और language और word और phrase और alternative को understand करने के लिए तो exam में exam के त्यारी से पहले exam में मैं use करने के लिए ये कह रहा हूँ तो आप lip movement यूज करके अपनी brain को help दे रहे हो guidance दे रहे हो direction दे रहे हो assistance दे रहे हो जिससे उसकी energy कम और difficult problem थोड़ी easy थोड़ी easy हो जाती है ये research बता चुकी है तो ये आप apply कर सकते हो वापिस चलते हैं तो think allowed technique आप use कर सकते हो तो ये थी हमारी के जो technique हमने stem question को समझना है energy save time save देखे ये आप practice करोगे न आप उससे पहले अभी वीडियो निकाल रहा हूँ कि आप exam से पहले इसकी practice करके देखो तब भी अपनाओ अगर मेरे को नहीं लागू गरना तब ही अपनाओ अगर आपको satisfaction मिलती है अगर आपको लगता है यार हाँ मेरे लिए ये suitable आपके लिए suitable है ये सभी के लिए suitable नहीं है research बेशक बता रही है लेकिन अभी आपने practice कर ली है के नहीं practice करने के बाद पता चलेगा कि आपके लिए कितनी suitable है ठीक देखिए कितनी बड़ी stem है इसको जब अपने read करना है वही relationship between three अच्छा relationship जैसे ये underline किया मैंने ठीक है ये साथ में underline करके पिताता हूँ white वाला करता हूँ ये वाला देखिए अभी मैंने साथ साथ में बोला ये जरूरत थी मुझे बोलने की लेकिन ये मुझे guide कर रही है अच्छा relationship मुझे लगा ये important है three ये important है variable academic achievement अच्छा मैंने जल्दी जल्दी सोलिया academic achievement भी अच्छा ये है achievement interval scale पर intelligence भी interval scale पर socio-economic status ये interval पर नहीं है nominal scale पर है अच्छा पर यूजिंग Pearson पर्डक्ट मुवमेंट correlation मुवमेंट okay as per objective his or her study relationship between academic achievement and intelligence दोनो interval scale पर है उनका relation देखना है ये मुझे clear हो गया ना estimated by controlling this is मुझे लग रहा है ये सबसे important controlling mean उसको परे रखना है the influence of socio-economic status अच्छा उसको परे रखना है तो which statistical technique जिसको परे रखते हैं उसको partial correlation मैंने अभी देखो अभी मैंने option में नहीं गया मैंने mind में सारा सोच लिए अभी ऐसी technique partial correlation होता है ठीक है अब मैंने option नहीं देखे ये भी आगे जाके एक strategy बननी है अभी next strategy यही होनी है उसकी demo अभी हो गई है तो फिर आपने जल्दी जल्दी काई square नहीं काई square तो ordinal scale पर चाहिए यार अच्छा finding out partial है right answer चलो यह ऐसे solve करना है जब आप ठक जाते हो difficult problem को face करते करते read करते जहां आपको ठकावट हो गई है mind को ठकावट नहीं भी हुई है आधे गेंटे तक आपको आपकी energy लग चुकी है तो आप इसमें से कोई technique अप कि आप कोई question के बारे में सोच रहे हो सोच लो भी तीन सेकंड चार सेकंड ऐसे अपनी आँखों को थोड़ा सा प्रेस कर लो जितनी दिर सोच रहे हो प्रेस कर लो आपकी आँखों ने लगा पार कितने hour जो है minute जो है वो energy देनी इनको भी rest चाहिए अगर rest देते हो साथ में energy सेव हो जाती है इनकी functioning बढ़ जाएगी करके देख लो अच्छा head rubbing है अच्छा होता है बाद मैं बताओंगा पहले मालिश भी करवा सकते हो अपनी paper में जाने से पहले कोई problem नहीं है करवाईए उस दिन जरूर मालिश करवाईए उसकी practice लेकिन 4-5 दिन पहले कर लिए मालि अगर ठक जाती हो다면 सोच रहे हैं न साथ में यहां से यह देखिए यहां से आइसी press कीजिएे ऐसी ऐसी ओसे ऐसे ओसे ऐसे इसे दो थीन सेकेंड से चार सेकेंड पांच सेकेंड से फरक नहीं पड़ता है। उस से आपको अनरजी मिलती है। सारा वर्ल्ड योगा इलेकिन अम इंडियन लोग अपना ही नहीं रहे। वाइल थिंकिंग दा डिफिकल्ड प्राब्लम ये आप अपलाई कर सकते हो ठीक मेरे ख़ल यहां तक काफी है next मैं ऐसी ही strategy बताऊंगा इसकी ये वीडियो लंबा काफी हो गया है उसके लिए माफी मांगता हूँ लेकिन एक बार अपलाई करके देखिए next वीडियो इसके साथ ही लिंक होगा continue होगा thank you